उधव ठाकरे को लगा आप किसका अश्रा? क्या उधव ठाकरे का घमन हुआ चू? कंगना से पंगा का क्यों हो रहा जिक्र? ठाकरे की कुर्सी और शुशान की मौत का कनेक्शन क्या? एक कहावट तो आप सभी ने सुनी होगी कि भगवान के घर देर होती है, अधे नहीं चौके मत हम आपको कोई कहानी नहीं सुना रहें बल्कि एक ऐसी हकीकत से रूबरू करा रहे हैं जो आजकर सुर्ख्यों में भी हैं हम बात कर रहे हैं महरास्टी सरकार में मचे सियासी भूचाल की याद कीजिए आज से 20 महीने पहले का वो किस्सा जब मशूर एक्ट्रेस कंगर नावत के घर के छज्जे पर बुल्डोजर चला था और तब नजारा दूसरा था तब श्रिफ्सेना के खेमे में खुशी थी और कंगना के खेमे में गम तब कंगना रो रही थी तब का एक वीडियो अब आपको दिखाते हैं जो इन दिनों जम कर वारन हो रहा है अज में फिल्म माफिया के साथ मिलके मेरा घर तोरके मुझसे बहुत बढ़ा बद्ला लिया है आज मेरा घर तूटा है, कल तेरा घमन तूटेगा यह वक्ट का पहिया है, याद रखना हमेश्या एक जैसा नहीं रहता और मुझे लगता है कि तुमने मुझे बहुत बड़ा एहसान किया है क्योंकि मुझे पता तो था कि कश्मीरी पंडितों पे क्या बीती होगी आज मैंने महसूस किया है और आज मैं इस देश को वचन देती हूँ कि मैं सिफ अयोग्या पे ही नहीं कश्मीर पे भी एक फर्म बनाओंगी और अपने देशवासियों को जगाओंगी क्योंकि मुझे पता था हमारे साथ होगा तो होगा उन्होंने कहा था कि उदव ठाक्रेट तुझे क्या लगता है कि तुने फिल्म माफिया के साथ मिलकर मेरा घर तोड़के मुझे से बहुत बड़ा बदला लिया है आज मेरा घर तूटा है कल तीराग धमन तूटेगा अब समय का पहिया ऐसा धूमा कि आज उदव मुश्किल में है ऐसा रगता है कि जल्दी उदव ठाक्रे की सियासत की कुर्से के चारों पैट पूल्टने के तगार पर खड़े हैं ये वो ही उदव ठाक्रे हैं जिनके पीछे कभी विधायकों का रेला दिखाई दिखाई देता था और आज समय कि ऐसी मार पड़े कि ठाक्रे सहा रधायकों को फोन कर मना रही है चलिए अब महिलाओं से उदव ठाक्रे के पंगली की कुछ और तिससे भीया दिलाते हैं कौन है वो महिलाओं जिनके बद्दुआ के बोश के तले दब गई महराश्ट सरकार जिसमें सबसे पहले आती हैं कंगनर अनावर जिनकी कहानी हम आपको पहले ही बता चुके हैं शिवसेन सरकार ने तो मोदी की मार तब को भी नहीं छोड़ा याद करिए जब मोदी ने पहली बार देश की प्रधान मंत्री के रूप में शौपक नहीं थी तब मोदी की मार ने पाकिस्तान के पूर प्रधान मंत्री को पहार में शौल भेटी थी जिस पर मोदी की मार के बारे में शिवसेन को ने कुछ एते शब्द बोले जो हम आपको सुना भी नहीं सकते अब बारी आती है नमनीत राना की जो की सांसत हैं जिनको भी शिवसेना ने काफी प्रतालिस किया था उस समय उनकी आपों में आशो थे और शिवसेना के चेहरे पर खुशी थी इतना है नहीं के इतली चिलाते ने शुरद पवार पर टिपनी क्या की मानो तुपान भी आ गया उनको जेल में डाल दिया गया और अब आप देखी रहे हैं क्या हाल हो रहा है उधर शापने का वस्याई पर खत नहीं होता उधर की सरकार पर संकट के बीच जैसे ही माराज में सियासी उच्छपटक की गूंज आम लोगों तक पहुँची तो प्रिटर पर एक बार फिर से सुशाल सिंग राजपूत को लेकर ट्विक्स होने लगी ये तक कहा चानी दगा कि देश के हीरो को तीन साल हो गए अभी तक नियाय के नाम सिर्फ खेल हुआ खर जितने मूद नहीं बाते तो क्या वाकरी मूधर सरकार अपने कर्मों का फल बुकत रही है